हाई एब्रिवान आज मैं आप सब के लिए पंकिन सीट का चटनी का रेसिपी ले के आई हूँ सबसे पहले गरम कराई में हमें पंकिन सीट को भुनना है लाइट ब्राउन होने तक इसको भुनना है पका हुआ कब दूसे बीज निकालके उसको अच्छी तरह से धोके उसको दो-तिन बार दूप में सुखा लिजे और एक डबा में बन करके रखके जब मन किया थोरा सा निकालके चटनी बना के खा सकते हैं यहाँ पे मैंने एक टमाटर को भुनने के लिए रख दिया हमें पमकिन सीट को इतना ब्राउन करना है अब हम इस टमाटर को अच्छी तरह से भुननेंगे अब हम सुखा लाल मिर्च को अच्छी तरह से 5 से लेके 10 मिन तक बोईल करेंगे और 15 से लेके 20 मिन तक इसको रेस्ट के लिए रखेंगे रेच चिली के जगा आप हरी मिर्ची भी यूज कर सकते हैं चटनी में मिर्ची कम भी डाल सकते हैं तो अब मैं इसको मिक्सी जॉर में डाल देती हूं यहाँ पे मैं नमक एड़ कर रही हूं और साथ में एक टमाटर को कट करके डाल दूंगी बस हमने इन तीनों चीजों को छोर्डिसी पानी डाल के इसको ब्लेंड करना है उसके बात कद्डु के बीज जो ठंडा हो चुका होटा है उसको इसी में डाल के फिर से दुबारा ब्लेंड करना है यह वाला पंकिन सीट का चटनी आप जरूर अपने घर में बना लीजेगा क्यूंकि यह बहुत ही आप इस चटनी को राइस चपाती पूरी पराठा किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं अगर आप इस चटनी को सिलबर्टे में बना हुआ देखना चाहते हैं तो मैंने एन स्क्रिम पे शेर किया हुआ है आप जरूर देख लीजेगा वहां से अगर मेरा वीडियो सब्सक्राइब जरूर किजिएगा स्टार्टिंग से एन तक मेरा साथ देखे वीडियो वाच करने के लिए बहुत बहुत धाने में